नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल dream11 teams में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Delhi Capitals versus Kolkata Knight Riders यानी DC vs KKR के बीच होने वाले TATA IPL 2023 के मैच नंबर 28 के बारे में, जो कि खेला जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली के ग्राउंड के ऊपर। आज शाम को सात बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया ना तो ज्वाइन कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा और पिन कमेंट में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। और दोस्तों टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत जरूरी है क्योंकि आपको फाइनल Pitch Report टेलीग्राम पे मिलेगी, दोनों टीमों की Playing XI के बारे में टेलीग्राम पे बताया जाएगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों आपको इंपैक्ट प्लेयर के बारे में टेलीग्राम पे बताया जाएगा। तो जल्दी जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उस पर क्लिक करो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। और वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार इस वीडियो को लाइक कर दो, लाइक करना बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से लाइक वाला बटन दबा दो। तो देखो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली का ग्राउंड कैसा है, क्या बिहेव कर रहा है। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर अब तक दो मैच खेले जा चुके हैं, दोनों के दोनों मैच सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। पहला मैच खेला गया था दिल्ली और गुजरात के बीच, उस मैच में दिल्ली की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ बासठ रन बनाए आठ विकेट पे, गुजरात ने एक सौ तिरसठ रन बना के छह विकेट से मैच जीत लिया। और दोस्तों दोनों इनिंग को मिला के फास्ट वर्सेस स्पिन की बात करें ना तो नौ विकेट फास्ट बॉलर को और तीन विकेट स्पिनर को मिले थे और ये तीनों के तीनों विकेट स्पिनर को पहली इनिंग के अंदर मिले थे। वहीं दोस्तों दूसरा मैच खेला गया था दिल्ली और मुंबई के बीच, उस मैच में दिल्ली की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ बहत्तर रन बनाए दस विकेट पे और दोस्तों मुंबई की टीम एक सौ तिहत्तर रन बना के छह विकेट से मैच जीत गई थी। और दोस्तों दोनों इनिंग को मिला के फास्ट वर्सेस स्पिन की बात करें ना तो आठ विकेट फास्ट बॉलर को और चार विकेट स्पिनर को मिले थे। और दोस्तों ये चार विकेट स्पिनर को मिले थे ना, ये ऑलमोस्ट सारे विकेट फर्स्ट इनिंग के अंदर मिले थे। यानी देखो दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर अब तक दोनों मैच खेले गए, दोनों के दोनों मैच सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। एक चीज ये ध्यान रखनी है, दोनों मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग के अंदर ज्यादा विकेट गिरे as compare to second inning. और दोस्तों दोनों मैचों के अंदर जो प्लेयर कप्तान वाइस कप्तान बने ना, वो या तो सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम के बैट्समैन बने हैं या पहले बॉलिंग करने वाली टीम के बॉलर बने हैं। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। एक चीज देख लीजिएगा दोस्तों, वैसे तो इन दोनों मैचों के अंदर ड्यू फैक्टर देखने को मिला था, इसी वजह से सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम इजीली जीत गई थी। लेकिन देखो दोस्तों इस मैच के अंदर आज यहाँ पे बादल हो सकते हैं, उस केस के अंदर हो सकता है ड्यू फैक्टर ना हो, तो उस केस के अंदर हो सकता है मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम भी जीत जाए और थोड़ी बहुत बारिश भी आए। तो इसीलिए वेदर फोरकास्ट याद से चेक कर लीजिएगा और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, वहीं पे आपको फाइनल Pitch Report मिलेगी। अब देखो दोस्तों हम बात कर लेते हैं सबसे इंटरेस्टिंग चीज की। लास्ट ईयर आईपीएल 2022 के अंदर दिल्ली और कोलकाता की टीम ने दो मैच खेले थे हेड टू हेड में और पहले मैच के अंदर दिल्ली की टीम ने पहले बैटिंग की, 215 रन बनाए पांच विकेट पे और कोलकाता की टीम एक सौ इकहत्तर रन बना के ऑल आउट हो गई और दिल्ली वो मैच चौवालीस रनों से जीत गई थी। और उस मैच में दोस्तों अगर हम दिल्ली की तरफ से बात करें ना तो पृथ्वी शॉ ने इक्यावन रन बनाए, डेविड वार्नर ने इकसठ, ललित यादव को एक विकेट मिला, अक्षर पटेल ने बाईस रन बनाए। उसके बाद देखो दोस्तों लास्ट ईयर शार्दुल ठाकुर दिल्ली की टीम में थे, इस साल कोलकाता की टीम में है, तो शार्दुल ठाकुर ने दो विकेट लिए, कुलदीप यादव को चार विकेट और खलील अहमद को तीन विकेट मिले थे। वहीं दोस्तों उस मैच में कोलकाता की तरफ से अगर हम बात करें तो वेंकटेश अय्यर ने अठारह, नीतीश राणा तीस, आंद्रे रसल ने चौबीस रन बनाए, एक विकेट लिया, श्रेयस अय्यर ने चौवन रन बनाए, इस साल श्रेयस अय्यर नहीं खेल रहे इंजरी की वजह से, उमेश यादव को एक विकेट, वरुण चक्रवर्ती को एक विकेट और सुनील नारायण को दो विकेट मिले थे। ये कुछ मैच देखने को मिला था। और दोस्तों उस मैच में अगर हम ड्रीम टीम की बात करें तो आपको कुछ ऐसी ड्रीम टीम देखने को मिली थी जिसके अंदर कप्तान बने थे कुलदीप यादव चार विकेट लेके और वाइस कप्तान बने थे शार्दुल ठाकुर। हालांकि शार्दुल ठाकुर इस साल कोलकाता की तरफ से खेल रहे हैं और आपको ये कुछ स्ट्रक्चर देखने को मिला था जिसमें दिल्ली के दो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन थे, एक दिल्ली का विकेट कीपर था, उसके बाद एक अक्षर पटेल एज ए ऑलराउंडर आया था। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें कोलकाता की तरफ से तो यहाँ पे श्रेयस अय्यर और नीतीश राणा थे, आंद्रे रसल था और एक बॉलर था सुनील नारायण। हालांकि सुनील नारायण अब आपको ऑलराउंडर सेक्शन में देखने को मिलने वाला है। वहीं दोस्तों दूसरे मैच में कोलकाता की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ छियालीस रन बनाए नौ विकेट पे और दिल्ली ने एक सौ पचास रन बना के चार विकेट से मैच जीत लिया। और उस मैच में भी प्लेयर ऑफ द मैच बने कुलदीप यादव। उस मैच में पृथ्वी शॉ ने बनाए पूरे पूरे जीरो रन। उसके बाद अगर हम बात करें तो डेविड वार्नर ने बयालीस, ललित यादव ने बाईस रन बनाए, रोमन पोवेल ने तैंतीस, अक्षर पटेल ने चौबीस रन बनाए, कुलदीप यादव को चार विकेट, मुस्तफिजुर रहमान को तीन विकेट और चेतन साकरिया को एक विकेट मिला। और अगर दोस्तों हम बात करें यहाँ पे कोलकाता की तरफ से तो नीतीश राणा ने सत्तावन, श्रेयस अय्यर ने बयालीस, उसके बाद अगर हम बात करें तो रिंकू सिंह तेईस, उमेश यादव को तीन विकेट, सुनील नारायण को दो विकेट और हर्षित राणा को एक विकेट मिला। अगर आप ड्रीम टीम देखोगे सेकंड मैच की तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा कि फिर से कप्तान तो बने कुलदीप यादव और वाइस कप्तान बने मुस्ताफिजुर रहमान। और अगर आप बात करोगे तो सेम स्ट्रक्चर रिपीट हुआ, तीन बॉलर निकल के आए दिल्ली के, एक बॉलर निकल के आए कोलकाता का, फिर दो ऑलराउंडर आए, फिर चार बैट्समैन आए और एक विकेट कीपर आया। और दोनों मैचों के अंदर जो विकेट कीपर आया था ना वो था दिल्ली का विकेट कीपर। हालांकि यहाँ पे रहमानुल्लाह गुरबाज वगैरह प्लेयर नहीं थे उस लास्ट ईयर, तो ये कुछ देखने को मिला था। लास्ट ईयर दोनों मैचों के अंदर कुलदीप यादव ने इनके अगेंस्ट चार चार विकेट लिए थे। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज, last year head to head के अंदर दो मैच खेले थे और दोनों के दोनों मैच दिल्ली की टीम जीती थी। और इस ग्राउंड की हिस्ट्री कहती है कि सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ज्यादा मैच जीतती है। अगर दिल्ली टीम पहले बैटिंग करती है ना तो दिल्ली की टीम मैच जीत भी सकती है क्योंकि ओवरकास्ट कंडीशन रहेगी। आप ये रिकॉर्ड देख सकते हो, पहले मैच का स्क्रीनशॉट ले सकते हो टीम का और दूसरे मैच का टीम का स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपको समझने में आसानी होगी। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं Delhi Capitals की पॉसिबल Playing XI क्या रह सकती है। देखो दोस्तों दिल्ली की टीम अब तक सारे के सारे मैच हार चुकी है, तो ऐसे में दोस्तों दिल्ली की Playing XI में आपको काफी चेंजेस देखने को मिलेंगे।
इस मैच के अंदर स्पेशली दिल्ली की तरफ से ओपनिंग कर सकते हैं डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ, और तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं मिचेल मार्श। ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो यश डुल, मनीष पांडे, अक्षर पटेल और अमन हकीम खान और ललित यादव तक और अभिषेक पोरेल तक बैटिंग है। और बॉलिंग की बात करें देखो दोस्तों यहाँ पे कुलदीप यादव, एनरिक नोकिया, मुस्तफिजुर रहमान तीन बॉलर ये, चौथा बॉलर अक्षर पटेल, पांचों बॉलर मिचेल मार्श और छठा बॉलिंग ऑप्शन इनके पास ललित यादव है। और दोस्तों आपको बता दूं कि कोलकाता की टीम में काफी लेफ्टी है, यानी उल्टे हाथ से बैटिंग करने वाले बैट्समैन है, तो यहाँ पे ललित यादव इस मैच में बॉलिंग भी करेगा और विकेट भी निकाल सकता है। हालांकि देखो दोस्तों मैंने यहाँ पे बारह प्लेयर लिखे हुए हैं, क्योंकि अगर दिल्ली की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो पृथ्वी शॉ को बाहर बिठा देंगे, और अगर दिल्ली की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग करेगी तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि किसी और बॉलर को बाहर बिठा दे जो कि सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग करने आ जाएगा। अब देखो दोस्तों अगर इनकी तरफ से अगर हम बात करें ना पॉसिबल चेंज, देखो दोस्तों दिल्ली की टीम सारे मैच हार चुकी है, फिलिप शोल्ट को मौका दिया जा सकता है दिल्ली की तरफ से, नंबर वन चेंज ये है। दूसरा यहाँ पे कमलेश नागरकोटी को एज ए पेसर मौका दिया जा सकता है। अगर खलील अहमद फिट होते हैं तो इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। लास्ट ईयर एक मैच के अंदर खलील अहमद ने पूरे पूरे तीन विकेट चटका के पचासी पॉइंट दिए थे कोलकाता के खिलाफ, और कोलकाता की team left arm fast medium pacer के सामने फंसती भी है। लास्ट ईयर वेंकटेश अय्यर दोनों मैचों में फ्लॉप रहे थे इनके खिलाफ, एक मैच में खलील अहमद ने आउट किया था और एक मैच में चेतन साकरिया ने आउट किया था। उसके बाद देखो दोस्तों मुकेश कुमार को फिर से मौका दिया जा सकता है, रिपल पटेल को मौका दिया जा सकता है, या फिर मुस्ताफिजुर की जगह मुकेश कुमार को मौका दे दे, या खलील अहमद को दे दे, या फिर लुंगी इंगिडी को मौका दिया जा सकता है। यानी काफी चेंज देखने को मिलने वाली है आपको दिल्ली की प्लेइंग इलेवन के अंदर। अब देखो दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर ना अभी तक स्पिनर को मिले हैं विकेट, मैं आपको दिखा देता हूं। एक मैच में स्पिनर को मिले यहाँ पे तीन विकेट और एक मैच में मिले चार विकेट। गुजरात वाले मैच में राशिद खान ने तीन विकेट लिए थे और यहाँ पे दिल्ली मुंबई वाले मैच में पीयूष चावला ने तीन विकेट लिए थे, दोनों लेग ब्रेक स्पिनर थे। तो ऐसे में दोस्तों दिल्ली की टीम में कोई अच्छा लेग ब्रेक स्पिनर नहीं है, तो इस मैच के अंदर दिल्ली की टीम मोस्ट प्रोबेबली प्रवीण दुबे को मौका दे सकती है, जो आपके लिए ग्रैंड लीग में काफी इंपैक्टफुल प्लेयर भी रह सकता है। ये चीज आप देख लीजिएगा। बाकी देखो दोस्तों दिल्ली की तरफ से हाई चांस है यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी, ये पॉसिबल चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि फाइनल अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पे ही दे पाऊंगा। अब दोस्तों अगर हम बात करें कोलकाता की तरफ से, देखो दोस्तों कोलकाता की तरफ से आपको ज्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। कोलकाता की तरफ से रहमानुल्लाह गुरबाज और जगदीशन मोस्ट प्रोबेबली ओपनिंग करने आएंगे। तीन नंबर पे वेंकटेश अय्यर, ये तीन, तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो नीतीश राणा, रिंकू सिंह, आंद्रे रसल और सुनील नारायण और शार्दुल ठाकुर तक बैटिंग है। और बॉलिंग की बात करें तो वरुण चक्रवर्ती, लोकी फर्गूसन, उमेश यादव, शार्दुल ठाकुर, सुनील नारायण, पांच बॉलर, ये छठा बॉलिंग ऑप्शन आंद्रे रसल है और इनके पास एक बॉलिंग ऑप्शन है सुयश शर्मा। अगर दोस्तों कोलकाता की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो यहाँ पे आपको सुयश शर्मा मेन प्लेइंग इलेवन में देखने को मिलेंगे और वेंकटेश अय्यर आपको बेंच पे देखने को मिलेगी, जो कि सेकंड इनिंग में बैटिंग करने आ जाएंगे। और अगर कोलकाता की टीम पहले बैटिंग करेगी तो वेंकटेश अय्यर मेन प्लेइंग इलेवन में देखने को मिलेंगे और दोस्तों सुयश शर्मा आपको सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते दिखेंगे। और सुयश शर्मा ने अब तक काफी कमाल की बॉलिंग भी की है, उसके बाद देखो दोस्तों अगर हम बात करें तो वेंकटेश अय्यर काफी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन दिल्ली के खिलाफ रिकॉर्ड थोड़ा खराब है, ये आप देख लीजिएगा। रिंकू सिंह काफी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, सुनील नारायण काफी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। उसके बाद दोस्तों शार्दुल ठाकुर ने एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, वरुण चक्रवर्ती ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट निकाल रहे हैं। उसके बाद देखो दोस्तों last year head to head के अंदर उमेश यादव ने दोनों मैचों के अंदर विकेट निकाले थे दिल्ली के खिलाफ, तो ये प्लेयर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रह सकता है। मैं आपको दिखा देता हूं उमेश यादव का जो सेकंड मैच था उसके अंदर तीन विकेट निकाले थे इस प्लेयर ने, और उससे पहले वाले मैच में एक विकेट निकाला था, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट रह सकता है। साथ दोस्तों आपके लिए ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से लोकी फर्गूसन भी क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है। बाकी देखो दोस्तों रहमानुल्लाह गुरबाज सेफ है, विकेट कीपिंग भी करेगा, ओपनिंग करने आएगा, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद वेंकटेश काफी अच्छी फॉर्म में चल रहा है। उसका दोस्तों नितेश राणा भी आपके लिए सेफ है, आंद्रे रसल भी आपके लिए सेफ है, सुनील नारायण भी आपके लिए सेफ है, तो ये चार पांच प्लेयर सेफ रह सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों हाई चांस तो यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी, एक आधा चेंज हो सकता है, जैसे हर्षित राणा को मौका मिलता है तो लास्ट ईयर एक हेड टू हेड मैच में एक विकेट भी निकाला था, तो आप इस प्लेयर के ऊपर ध्यान दे सकते हो। अब दोस्तों हम कर लेते हैं प्लेयर कंपैरिजन। देखो दोस्तों प्लेयर कंपैरिजन हम करेंगे सेक्शन वाइज। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। हमारे पास कोलकाता की तरफ से रहमानुल्लाह गुरबाज ओपनिंग करने आते हैं, पहले मैच में 22, फिर सत्तावन, फिर 15 0 8 फ्लॉप चल रहे हैं लास्ट के तीन मैचों से। लिटन दास को खेलने का मौका नहीं मिला है, अगर मौका मिलता तो ओपनिंग करने आएंगे और विकेट कीपिंग करेंगे और अच्छे बैट्समैन है। एन जगदीशन की बात करें तो मात्र एक मैच में छत्तीस रन बनाए, उसके बाद कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। वहीं दोस्तों अगर हम मुंबई वहीं दोस्तों दिल्ली की तरफ से बात करें तो अभिषेक पोरेल का बैटिंग ऑर्डर काफी नीचे रहता है, इसलिए ज्यादा परफॉर्मेंस देने का मौका नहीं मिलता। फिलिप सोल्ट को अगर मौका मिलता है ना दोस्तों तो ये प्लेयर थोड़ा इंपॉर्टेंट भी रह सकता है, या फिर सरफराज खान को मौका मिलता है तो ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट रह सकता है। इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में तीस रन भी बनाए थे। वैसे दोस्तों सेफ ऑप्शन आपके लिए रहमानुल्लाह गुरबाज फर्स्ट चॉइस, जो मोस्ट ऑफ टाइम आपका ओपोनेंट भी लेगा और आपको स्मॉल लीग के अंदर लेना है। ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो सरफराज खान या फिलिप सोल्ट में से कोई खेले आप उसके साथ जा सकते हो। एक्स्ट्रा रिस्क लो तो अभिषेक पोरेल या एन जगदीश में से किसी एक को मौका दे सकते हो। अब दोस्तों हम बैट्समैन के बारे में बात कर लेते हैं। बैट्समैन हमारे पास कोलकाता की तरफ से नितेश राणा है, लास्ट मैच में पांच, उससे पहले पचहत्तर, पैंतालीस, एक, चौबीस, ठीक ठाक फॉर्म में चल रहा है। उसके बाद वेंकटेश अय्यर तीन नंबर बैटिंग करने आता है। देखो दोस्तों ये प्लेयर ऑरेंज कैप की रेस के अंदर और एक एक सौ चार रनों की शानदार पारी भी खेली थी। रिंकू सिंह की बात करें लास्ट मैच में अठारह रन बनाए थे, उससे पहले अट्ठावन, उससे पहले अड़तालीस। मनदीप सिंह स्टार्टिंग में मौका मिला था, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे और जेसन रॉय को खेलने का मौका नहीं मिला है। वहीं दोस्तों दिल्ली की तरफ से बात करें डेविड वार्नर ओपनिंग करने आते हैं, अगर लास्ट वाला मैच छोड़ दो तो हर मैच में ड्रीम टीम में था ये प्लेयर, छप्पन, सैंतीस, पैंसठ, इक्यावन। पृथ्वी शॉ की बात करें ओपनिंग करने आता है, अब तक कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाया है, लेकिन लास्ट ईयर एक हेड टू हेड मैच के अंदर इक्यावन रनों की एक शानदार पारी खेली थी। उसके बाद अगर हम बात करें तो रोमन पोवेल लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, राइले रोसो भी नहीं खेले थे, मनीष पांडे खेले थे, शानदार पचास रन बनाए थे, यश डुल खेले थे, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे। इस मैच में रिपल पटेल को भी मौका दिया जा सकता है दिल्ली की तरफ से। अब देखो दोस्तों सेफ ऑप्शन की बात करें डेविड वार्नर आपके लिए सेफ है, दूसरा मैं यहाँ पे सेफ मान के चल रहा हूँ नितेश राणा एड पर हेड टू हेड, और तीसरा आपके लिए वेंकटेश अय्यर रह सकता है। बाकी देखो दोस्तों वेंकटेश अय्यर का दिल्ली के खिलाफ हेड टू हेड में बहुत खराब रिकॉर्ड है, इसको मुस्ताफिजुर रहमान से खतरा रह सकता है, इसको चेतन साकरिया से खतरा है और इसको यहाँ पे सबसे बड़ा खतरा खलील अहमद से भी रह सकता है। तो अगर आप यहाँ पे थोड़ा बहुत रिस्क लेने की सोच रहे हो उस केस में पृथ्वी शॉ को ग्रैंड लीग में मौका दे सकते हो या रिंकू सिंह को मौका दे सकते हो, ये आपकी पर्सनल चॉइस रहेगी। अब दोस्तों अगर हम ऑलराउंडर के बारे में बात करें तो हमारे पास कोलकाता की तरफ से आंद्रे रसल लास्ट मैच में इक्कीस रन कोई विकेट नहीं, उससे पहले वाले मैच में तीन रन तीन विकेट और उससे पहले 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 मैच में पैंतीस रन बनाए थे। देखो दोस्तों कभी बॉलिंग करने आता है ये प्लेयर, कभी बॉलिंग करने नहीं आता। सुनील नारायण की बात करें तो ऑफ ब्रेक बॉलर है, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था, लेकिन उससे पहले ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट निकाले हैं। शाकिब अल हसन खेलेंगे नहीं। डेविड विजय दोस्तों राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं। अगर देखो दोस्तों डेविड विजय खेलते हैं ना तो आपके लिए प्लेयर भी इंपॉर्टेंट है, अच्छा है, और सीवीसी का भी एक अच्छा ऑप्शन निकल के आ सकता है। शार्दुल ठाकुर ने लास्ट मैच में तेरह रन बनाए थे, एक विकेट लिया था, और उससे पहले एक मैच में सड़सठ रन बनाए थे, एक विकेट लिया था। वहीं दोस्तों दिल्ली की तरफ से बात करें तो मिचेल मार्श लास्ट वाला मैच खेले थे, right arm fast medium bowling कर लेते हैं, तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में दो विकेट और कोई रन नहीं। अक्षर पटेल की बात करें ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, लास्ट मैच में इक्कीस रन एक विकेट। ललित यादव की बात करें ऑफ ब्रेक बॉलर है, लास्ट मैच में चार रन एक विकेट, और इस मैच में भी ललित यादव बॉलिंग करेगा क्योंकि Lalit Yadav right arm off break bowling कर सकता है और कोलकाता की टीम में काफी लेफ्ट ही है, तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकता है। अगर अब देखो दोस्तों अगर हम सेफ ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट चॉइस है मिचेल मार्श, सेकंड चॉइस है सुनील नारायण, दो प्लेयर ये हो गए। तीसरा दोस्तों अगर आंद्रे रसल बॉलिंग करेगा तो आंद्रे रसल को लेना पड़ेगा, और चौथा प्लेयर दोस्तों आप कर दूं आप अक्षर पटेल और शार्दुल ठाकुर, अगर आंद्रे रसल को ड्रॉप करते हो इन दोनों के साथ जा सकते हो, अदरवाइज आप इनमें से किसी एक को ले सकते हो। और सबसे बड़ी बात अगर आप चाहो तो आप चार पांच ऑलराउंडर लेके भी चल सकते हो। हालांकि ललित यादव आप ग्रैंड लीग के अंदर मस्ट ट्राई कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एक दो विकेट निकाल के लेकर बीस तीस रन बना दिया ना तो अनएक्सपेक्टेड कैप्टन भी निकल बन के आ सकता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलिंग के बारे में। देखो दोस्तों बॉलिंग हमारे पास कोलकाता की तरफ से टिम साउदी लास्ट के कुछ मैच नहीं खेले। उमेश यादव की बात करें right arm fast medium bowling कर लेते हैं, अब तक फ्लॉप चल रहे हैं, लेकिन लास्ट ईयर दिल्ली के खिलाफ दो मैच खेले थे और दोनों मैचों के अंदर विकेट निकाले थे। उसके बाद दोस्तों लोकी फर्गूसन है, अब तक कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए हैं, लास्ट वाले मैच में एक विकेट लिया है। हर्षित राणा की बात करें तो अब तक खेलने को मौका नहीं मिला है। वरुण चक्रवर्ती की बात करें तो right arm leg break spinner है, एक मैच को छोड़ दो तो हर मैच में विकेट निकाले हैं। कुलवंत क्रिजोलिया को खेलने का मौका नहीं मिला है। वहीं दोस्तों वैभव अरोड़ा को खेलने का मौका नहीं मिला है। और सुयश शर्मा है, right arm leg break spinner है, अब तक चार मैच खेले हैं, एक मैच को छोड़ दो तो हर मैच में प्लेयर ड्रीम टीम में देखने को मिला था और मोस्ट प्रोबेबली ये प्लेयर एज ए इंपैक्ट के तौर पे आता है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें दिल्ली की तरफ से एनरिक नोकिया लास्ट मैच में तेईस रन विकेट नहीं मिला। मुस्ताफिजुर रहमान को भी लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला। Kuldeep Yadav left arm chinaman spinner last match में दो विकेट। लुंगी इंगिडी को खेलने का मौका नहीं मिला था, लेकिन मिलेगा तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। Khaleel Ahmed left arm fast medium pacer है, अभी इंजरी की वजह से नहीं खेल रहे, अगर ये प्लेयर खेलता ना तो ये प्लेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आपके लिए अच्छा ऑप्शन रह सकता है टीम के अंदर ट्राई करना। Chetan Sakariya left arm fast medium pacer Kolkata के खिलाफ अच्छा रिकॉर्ड करी करता है। और मुकेश कुमार अगर खेलता है तो लास्ट के दो मैचों में दो दो विकेट ले चुका है, लास्ट वाला मैच खेला नहीं था। उसके बाद देखो दोस्तों प्रवीण दुबे, ये नाम याद रख लीजिएगा, right arm leg break spinner है। इस मैच के अंदर इस प्लेयर को मोस्ट प्रोबेबली मौका मिल सकता है और ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन रह सकता है। उसके बाद Kamlesh Nagarkoti right arm fast medium bowling कर लेता है। अगर इस प्लेयर की बात करें तो पच्चीस मैचों में उन्नीस विकेट है। और देखो दोस्तों ये प्लेयर जनरली मिडिल ओवर में बॉलिंग करने आता है क्योंकि यहाँ पे दिल्ली की टीम में चेंज हो गई तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी।
उसके बाद देखो दोस्तों सेफ ऑप्शन की बात करें, देखो दोस्तों यहाँ पे एनरिक नोकिया सेफ है, मुस्ताफिजुर रहमान भी सेफ है और कुलदीप यादव भी सेफ है, ये तीनों सेफ है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप उमेश यादव, लोकी फर्गूसन या वरुण चक्रवर्ती में से किसी एक को मौका दे सकते हो, वो आपकी पर्सनल चॉइस है। और ग्रैंड लीग के अंदर सुयश शर्मा एक अच्छा ऑप्शन है, प्रवीण दुबे खेले तो एक अच्छा ऑप्शन है। अगर यहाँ पे खलील अहमद खेलता है और चेतन साकरिया खेलता है तो इनमें से किसी को ट्राई किया जा सकता है। अब देखो दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो दोस्तों मैंने डेमो टीम बनाई है आपको समझाने के लिए, फाइनल टीम मैं टेलीग्राम पे दूंगा क्योंकि दिल्ली की प्लेइंग इलेवन कंफर्म है नहीं, दिल्ली लगातार पांच मैच हार चुकी है तो इसमें मोस्ट प्रोबेबली चेंज कर सकती है। यहाँ पे मैंने गुरबाज को लिया है, बैटिंग में डेविड वार्नर और नितेश राणा को लिया है, ऑलराउंडर में Sunil Narine, Axar Patel, Mitchell Marsh, Andre Russell और शार्दुल ठाकुर को लिया है और बॉलिंग में एनरिक नोकिया और कुलदीप यादव को लिया है। देखो दोस्तों मैं यहाँ पे पॉसिबल चेंज कर सकता हूँ, मैं वेंकटेश अय्यर को लेने की सोच रहा हूँ, अभी के लिए मेरे स्क्वाड में फिट नहीं हुआ है इलेवन के अंदर, लेकिन मैं आपको फाइनल टेलीग्राम पे बता दूंगा। इस टीम में कैप्टनसी की बात करें तो मैं मिचेल मार्श को कैप्टनसी देने वाला हूँ स्मॉल लीग के पर्सपेक्टिव से। वाइस कैप्टनसी की बात करें तो डेविड वार्नर को दी जा सकती है, सुनील नारायण को दी जा सकती है, या फिर देखो दोस्तों यहाँ पे अक्षर पटेल को भी दी जा सकती है। ग्रैंड लीग के अंदर दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे कुलदीप यादव भी एक अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ पे आप मुस्ताफिजुर रहमान को ट्राई करके डायरेक्ट वाइस कैप्टन बना सकते हो, चेतन साकरिया खेले उसको ट्राई करके डायरेक्ट वाइस कैप्टन बना सकते हो, अगर खलील अहमद खेले उसको वाइस कैप्टन बना सकते हो, या फिर दोस्तों आप आउट ऑफ द बॉक्स जाके उमेश यादव, लोकी फर्गूसन और वरुण चक्रवर्ती जैसे प्लेयर को भी चूज कर सकते हो। देखो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से दिल्ली और कोलकाता के बीच होने वाले मैच की मैच प्रेडिक्शन, Pitch Report और प्लेइंग इलेवन। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।